Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India Live. तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी प्रारंभ सीरीज चल रही है, जिसके अंदर आज हम लोग Human Anatomy and Physiology के बेस्ट 15 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग D Pharma 1st year कर रहे हैं और BTE UP HSBTE के साथ साथ जो दूसरी यूनिवर्सिटी एग्जाम्स होते हैं, सभी के लिए ये क्वेश्चंस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चंस मैं आज आपको करवाऊंगी, इसमें से मोस्टली क्वेश्चन जो मैंने आ, लिखे हैं वो सारे के सारे प्रीवियस ईयर जो आपके क्वेश्चन पेपर्स होते हैं उनको देखकर, उनको ये समझकर कि कहाँ से सबसे ज्यादा सवाल पूछा गया है, तो कॉमनली जो कि टॉपिक्स आपके आते हैं हर यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में, उसी को ध्यान में रखते हुए ये सवाल डिजाइन किए गए हैं। इसी के साथ इनमें से कुछ क्वेश्चन मॉडल पेपर के भी हैं। शुरुआत करते हैं हमारे पहले सवाल के साथ। क्वेश्चन है, Write the components of blood, also define blood pressure and name the apparatus used to measure BP. यानी कि सबसे पहली चीज आपको ब्लड के कंपोनेंट्स लिख ले हैं। Then दूसरा पॉइंट इसके अंदर पूछा गया है कि ब्लड प्रेशर क्या होता है और उसका अपैरेटस का नाम बताना है। ज्यादा सुनने में सवाल बहुत ही लेंदी लग रहा होगा, लेकिन इतना लेंदी है नहीं, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज कि आज की इस पूरी क्लास का जो PDF नोट्स है वो आपको Telegram चैनल पर मिलेगा, जिसके लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, तो फटाफट से जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। शुरुआत करते हैं इसके कंपोनेंट से। देखो, आप सभी लोग ये जानते होंगे कि ब्लड का बेसिकली छोटा सा फंडा है कि ब्लड दो चीजों से मिलकर बनता है, पहला प्लाज्मा और दूसरा होता है फॉर्म्ड एलिमेंट्स। अगर मैं प्लाज्मा की बात करूं तो जो प्लाज्मा है वो बनाता है 55% ऑफ ब्लड, 55% और फॉर्म्ड एलिमेंट्स जो कि अब मैं आपको करवाने वाली हूँ वो होते हैं 45%, जिसके अंदर आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल, डब्ल्यूबीसी यानी डब्ल्यूबीसी यानी कि white blood cell and last is platelets. शुरुआत करते हैं। सबसे पहले रेड ब्लड सेल की बात करूं तो इस तरीके से देखो, मैं बार बार यही चीज बोलती हूँ कि जितना ज्यादा पैराग्राफ को अवॉइड कर सकते हो कीजिए, ठीक है। पॉइंट्स में क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए क्योंकि बहुत अच्छा हो जाता है। चलिए खैर ओरिजिन की बात करते हैं। बोन मैरो से बनेगा, इसका फंक्शन होता है O2 का ट्रांसपोर्टेशन, CO2 का ट्रांसपोर्टेशन, हार्मोन्स और न्यूट्रिएंट का ट्रांसपोर्टेशन एक जगह से दूसरी जगह। ए न्यूक्लिएटेड ये होता है, किसी भी प्रकार का कोई भी न्यूक्लियस इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है। कुछ इस तरीके की बाय कॉन्केव शेप आपको दिखाई देती है आरबीसी के अंदर। दूसरा है न्यूट्रोफिल। अब यहाँ से शुरू हो जाता है आपके डब्ल्यूबीसी, जो कि दो प्रकार के होते हैं, ग्रैनुलोसाइट एंड ए ग्रैनुलोसाइट, ठीक है। ये है आपके ग्रैनुलोसाइट, जिसमें पहला है न्यूट्रोफिल, टोटल 70% का होता है, बोन मैरो में ही बनेगा। काम इसका फेगोसाइटोसिस का होता है, यानी ये बैक्टीरियाज को एनगल्फ कर लेता है, फेगोसाइटोसिस।
आगे चलते हैं, मल्टी लोब्ड होता है, यानी एक से ज्यादा लोब्स इसके न्यूक्लियस में प्रेजेंट होंगे। इओसिनोफिल 1.5% प्रेजेंट होता है, अगेन बोन मैरो में ही बनेगा। और एक जरूरी चीज की जो उसका काम है वो एलर्जिक रिस्पॉन्सेज देना, और इसी के साथ एंटी हिस्टामिन प्रॉपर्टी शो करेगा, यानी इसका जुड़वा भाई भी है कौन, बेसोफिल, जो कि हिस्टामिन रिलीज करता है, है ना, और ये उसके काम को कॉम्बैट करेगा, यानी एंटी हिस्टामिन प्रॉपर्टीज शो करेगा। क्या इसके अंदर न्यूक्लियस होगा? बिल्कुल होगा। क्या इसके अंदर ग्रैन्यूल्स होंगे? जी हाँ, बिल्कुल होते हैं। और बेसिकली वन से दो लोब्स इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट तीसरी चीज जो इसके अंदर आती है वो है बेसोफिल 0.5%। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि ये हिस्टामिन, हिपैरिन, सेरोटोनिन, इन सारी चीजों को रिलीज करता है। जब आपको किसी चीज से एलर्जी होती है ना, आपको खांसी, छींके, रैशेज और खुजली होने लगती है, वो इसी की वजह से होती है, ठीक है। क्या इसके अंदर न्यूक्लियस होगा? बिल्कुल होगा। बेसिकली देखा जाए तो ये मल्टीलोब्ड होता है और इसका जो न्यूक्लियस होगा वो एस शेप का होता है, एस शेप का, ठीक है, मतलब रफली एस शेप दिखाई देती है। नेक्स्ट है हमारे पास a granulocyte, monocyte and lymphocyte. Monocyte आपके न्यूट्रोफिल का ही एक भाई है, यानी फेगोसाइटोसिस वो भी शो करेगा, तो ये भी याद रखिएगा कि ये भी फेगोसाइटोसिस शो करता है। इसके बाद क्या इसके अंदर न्यूक्लियस होगा? बिल्कुल होगा, लेकिन क्या इसके अंदर ग्रैन्यूल्स होंगे? आप कहेंगे बिल्कुल भी नहीं, ग्रैन्यूल्स इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होते हैं ए ग्रैन्युलोसाइट की कैटेगरी के अंदर, इसीलिए हमने इसको डाला है। इसकी एक स्पेशल बात यह है कि इसका जो न्यूक्लियस है वो बीन शेप्ड होता है। राजमा आप लोग सभी खाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके का दिखाई देता है इसका nucleus. And last is lymphocyte जो कि 24% प्रेजेंट होता है, ठीक है। Bone marrow, lymphoid tissues, thymus, ये सारी जगह ऐसी होती हैं जहां से इनका फॉर्मेशन होगा, ठीक है। इसके बाद क्या काम करेंगे, ये आपकी बॉडी के लिए इम्यून रिस्पॉन्स तैयार करते हैं। इम्यून रिस्पॉन्स यानी कि बाहर से आने वाले जितने भी पैथोजेंस होते हैं, बैक्टीरिया, वायरसेस, कुछ भी, सबसे पहले आपके लिम्फोसाइट ही हैं जो उनसे जाकर लड़ाई करते हैं, आपकी बॉडी की प्रोटेक्शन करते हैं। इसके बाद क्या इसके अंदर न्यूक्लियस होगा? बिल्कुल होगा, ओवल होता है, लार्ज होता है, ओवल होता है, लेकिन ग्रैन्यूल्स इसके अंदर भी एब्सेंट होते हैं। एंड लास्ट हमारे पास है प्लेटलेट, अगेन बोन मैरो में ही बनता है, ठीक है। इसका मेन काम है आपके ब्लड कोगुलेशन का, ब्लड क्लोटिंग का, क्लियर। ये भी एन्यूक्लिएटेड ही होगा। तो ये है आपके ब्लड के कंपोनेंट्स। अब हम लोग बात करते हैं ब्लड प्रेशर की, जो कि इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है। ब्लड प्रेशर क्या होता है? मान लीजिए कि आप एक बहुत ही पतली सी गली से जा रहे हैं, है ना, गुफा से जा रहे हैं, और जब आप गुफा से होकर गुजरते हैं तो आप हाथ ऐसे रखते हुए चलते हैं, सिंपल सी बात है। तो आप उस दीवार के अगेंस्ट एक प्रेशर अप्लाई करते हैं, सेम एज आपका जो ब्लड है, खून जो है, वो जहां से होकर गुजरता है, यानी उसकी जो ब्लड वेसल है, जब वो वहां से होकर गुजरेगा तो उन दीवारों के अगेंस्ट एक प्रेशर अप्लाई करता है, जिसको आप ब्लड प्रेशर के नाम से जानते हैं।
ठीक है, लिख देंगे आसानी से। ब्लड प्रेशर एक ऐसी फोर्स है जो कि ब्लड को, ब्लड के थ्रू अप्लाई की जाती है against the unit area of a artery. When measuring blood pressure आपको दो चीजें देखने के लिए मिलती हैं, एक सिस्टोलिक प्रेशर और दूसरा diastolic pressure. Systolic and diastolic ये अलग से डिफाइन करने के लिए भी आ सकते हैं, तो याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगर मैं बात करूं कि जो आपका डायस्टोलिक प्रेशर होता है ये क्या होगा। देखो, जब आपका दो बार दिल धड़कता है, यानी दो हार्ट बीट के बीच का, दो हार्ट बीट के बीच में जो प्रेशर अप्लाई हो रहा है उसको आप बोलते हैं डायस्टोलिक प्रेशर, दो हार्ट बीट के बीच में। और सिस्टोलिक प्रेशर इसका ऑपोजिट होता है, जब एक हार्ट बीट होता है यानी एक बार आपका हार्ट धड़केगा तो उस समय पर जितना ब्लड बाहर की तरफ पंप होता है और उसके थ्रू जितना प्रेशर अप्लाई किया जाता है उसको आप बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। तो इन दोनों का आपको डिफाइन करना आना चाहिए, इनकी नॉर्मल वैल्यूज आपको पता होनी चाहिए। नॉर्मल बीपी की क्या वैल्यू होती है, नॉर्मल बीपी की क्या वैल्यू होती है, 120 बाय 80, 120 बाय 80 एम एम एच जी। ठीक है, जिसमें से 120 आपका सिस्टोलिक प्रेशर है, 80 आपका डायस्टोलिक प्रेशर है, ये सिस्टोलिक है। ठीक है, तो इनको अलग से डिफाइन करना आना चाहिए। I repeat कि ये सिस्टोलिक और डायस्टोलिक अलग से डिफाइन करने के लिए पूछे जा सकते हैं। अब आपका ब्लड प्रेशर दो तरीके का हो सकता है, है ना, problems associated with blood pressure, इसके अंदर ये सवाल पूछा गया अगर फॉर एग्जाम्पल, तो आपको लिखना पड़ेगा high blood pressure and low blood pressure. Normal मैंने आपको बता दिया, उससे अगर थोड़ा सा मैं हाई कर दूं, यानी अगर मैं हल्का सा इसको बढ़ा के 140 बाय 100 कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हाई ब्लड प्रेशर हो जाएगा, जिसको आप हाइपरटेंशन के नाम से भी जानते हैं, हाइपरटेंशन। और इसके बाद लो ब्लड प्रेशर के अंदर क्या होगा, अगर यही मैं बढ़ाकर मतलब घटाकर कम कर दूं, 120 बाय 80 नॉर्मल होता है, तो अगर मैं 100 बाय 70 कर दूं क्या हो जाएगा, ये ये लो ब्लड प्रेशर हो जाएगा, जिसको आप हाइपोटेंशन के नाम से भी जानते हैं। इनके कॉजेस अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है, इनके कारण अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन देखा जाए तो, अ, जो हाइपोटेंशन है या फिर हाइपरटेंशन है दोनों ही खतरनाक होते हैं, है ना। और तीसरा पार्ट था आपके इस क्वेश्चन में कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट का नाम आपको बताना है जिसकी मदद से आप ब्लड प्रेशर नापते हैं। कितनी बार आपने टीवी में अपने आसपास के, अ, डॉक्टर्स की दुकान पे आपने देखा होगा कि भैया वो जो रखा हुआ होता है जिसकी हेल्प से आप लोग ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं, कुछ ऐसा पंप करते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते हैं स्फाइग्मोमैनोमीटर। इसको भी याद रखिएगा, स्फाइग्मोमैनोमीटर।
ठीक है, क्या होता है वो? वो होता है एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसकी मदद से हम लोग ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं, डॉक्टर्स ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं। ठीक है, instrument use to measure blood pressure, blood pressure देखा है ना, ऐसे ऐसे पंप करते हैं, फिर वो सुई जो है ऊपर की तरफ जाती है, वो बताती है कितना प्रेशर है, कितना ब्लड प्रेशर, सिस्टोलिक कितना है, डायस्टोलिक कितना है। टीवी में कितनी बार आपने देखा होगा। फार्मेसी शॉप जो होती हैं, ये जो, अ, मेडिकल स्टोर्स होते हैं बेसिकली, वहां पर आपने रखा हुआ देखा होगा, या आप हॉस्पिटल जाते होंगे, कभी किसी के साथ गए होंगे तो वहां आपने देखा होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल, write a short note on ECG. अब ईसीजी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखिएगा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक। इसके बारे में हर एक चीज आपको पता होनी चाहिए, हर एक चीज स्टैंडर्ड ईसीजी के बारे में। ठीक है, चलिए तो मैं आपको इस तरीके से लिखवा देती हूँ कि क्या वेव्स इसके अंदर आती हैं, क्यों वे होती हैं, कहाँ से कहाँ तक जाएंगी, और then उसके बाद उसका क्या ड्यूरेशन होता है, यानी कितने समय के लिए वो वेव शुरू होती है, ये चालू होती है। सबसे पहली वेव जो है वो है पी वेव। ठीक है, कहाँ से कहाँ, कहीं से कहीं नहीं, सिर्फ पी वेव तक ही रहती है। क्या होगा इसका? ठीक है, देखो क्यों होती है ये, मतलब कारण क्या है इसका। पी वेव जनरेट होती है ऑट्रियल डीपोलराइजेशन की वजह से, यानी जब ऑरिकल्स सिस्टोल शुरू करना चाहते हैं, हुआ नहीं है, हुआ नहीं है, सिस्टोल शुरू करना चाहते हैं, है ना, यानी शुरुआत होने से बिल्कुल पहले वो होता है ऑट्रियल डीपोलराइजेशन, जिसका ड्यूरेशन जो होता है, यानी कितने समय के लिए वो होगा, ड्यूरेशन होता है 0.1 सेकेंड, सिर्फ इतनी देर के लिए आपका पी वेव जनरेट होता है। दूसरा हमारे पास आता है क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, क्यू से लेकर एस तक, सिंपल सी बात है। ये क्यों होगा? वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन की वजह से, यानी वेंट्रिकल्स सिस्टोल शुरू करना चाहते हैं, उससे जस्ट पहले वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन होता है, जिसका ड्यूरेशन 0.08 सेकेंड से लेकर 0.1 सेकेंड तक का हो सकता है। थर्ड हमारे पास है टी वेव। देखो ये खाली मैंने इसीलिए छोड़े हैं क्योंकि भाई टी वेव है वो वहीं से वहीं, वहीं शुरू होगी, वहीं पर खत्म हो जाएगी, तो इसको ऐसे कर दो। ठीक है, चलिए ये किसकी वजह से होगा? वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन की वजह से, जिसका ड्यूरेशन होता है अराउंड 0.2 सेकेंड। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है P R interval. P R interval यानी पी से लेकर आर तक, पी से लेकर आर तक, फ्रॉम पी टू आर। क्यों होता है ये? देखो क्या होगा, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन एंड इसी के साथ जो कंडक्शन होता है एवी नोड के थ्रू, जब ये कंडक्शन होगा एवी नोड के थ्रू, उस समय पर आपको पी आर इंटरवल दिखाई देता है और जिसका ड्यूरेशन होता है 0.18 सेकेंड। ठीक है, कहीं कहीं आपको 0.16 सेकेंड भी दिखाई दे सकता है, तो घबरा मत जाइएगा कि हाय राम ये क्या हो गया, 0.16 सेकेंड भी आपको देखने के लिए मिल सकता है। Next is QT interval. QT interval है कहां से कहां होगा, क्यू से लेकर टी तक होता है। क्यों होता है, बात तो यही है। क्यूटी क्यूटी इंटरवल जो है वो होता क्यों है? देखिए मैंने आपको क्या बताया, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन की वजह से होता है। टी वेव कब होती है? जब आप वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन करते हैं। तो इन दोनों के बीच का जो समय है वो क्या होता है कि जब आप वेंट्रिकल्स के अंदर इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी या इलेक्ट्रिकल इंपल्स जो होती है वो जनरेट होती है, ठीक है, इसीलिए आपका क्यूटी इंटरवल होता है, ठीक है। चलिए इसका ड्यूरेशन 0.4 से लेकर 0.42 सेकेंड तक हो सकता है। एंड लास्ट हमारे पास है एसटी सेगमेंट, यानी एस से लेकर टी तक का जो समय है that is ST segment, segment isoelectric इसका कारण है, और जिसका ड्यूरेशन होता है that is around 0.08 second. Clear? एक डायग्राम अब मैं आपको दिखाती हूँ, ग्राफ बेसिकली, जिसकी हेल्प से आपको हर एक चीज क्लियर हो जाएगी, ठीक है। चलिए ये आपको ग्राफ दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखते जाना जो मैं बोल रही हूँ। सबसे पहले मैंने आपको पी वेव बताया, ये पी वेव है, किसकी वजह से हो रहा है? ऑट्रियल डीपोलराइजेशन की वजह से हो रहा है। दूसरा मैंने क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बताया, ये पूरा क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, एक ही कॉम्प्लेक्स के अंदर हम लोग इसको काउंट करेंगे तो इतना क्या हो गया, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन। और ये टी वेव देखो यहीं से शुरू हुई यहीं पर खत्म हो गई, तो ये क्या होता है, वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन। क्लियर? और इसके बाद सेगमेंट तो आप इंटरवल्स तो खुद ही निकाल सकते हैं भैया, क्यू से लेकर टी तक क्यू टी इंटरवल, पी से लेकर आर तक पी आर इंटरवल, एस से लेकर टी तक एस टी सेगमेंट होता है, ठीक है। चलिए तो ये है आपका पूरा ईसीजी, इसको ड्रॉ करके आना मत भूलेगा प्लीज। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, describe various phases of menstrual cycle with hormonal changes, यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल भी आपको पूरी एक्सप्लेन करनी है, हार्मोन्स के क्या चेंजेस उसके अंदर होते हैं ये भी सब कुछ एक्सप्लेन करना है। शुरुआत करते हैं। देखो मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल बेसिकली वो चार फेजेस के अंदर डिवाइड होती है। पहला होता है मेंस्ट्रुअल फेज, दूसरा होता है फॉलिकुलर फेज जिसका दूसरा भी नाम है प्रोलिफरेटिव फेज, थर्ड है ओव्यूलेटरी फेज एंड फोर्थ इसके अंदर आता है ल्यूटियल या फिर सिक्रेटरी फेज। ठीक है, शुरुआत करते हैं। पहला हमारे पास मेंस्ट्रुअल फेज है, इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर मेंस्ट्रुएशन होगी, ठीक है, यानी एंडोमेट्रियम लाइनिंग जो होती है वो ब्लड की फॉर्म में वेजाइना के थ्रू बाहर आती है, ठीक है। किसी भी प्रकार का कोई भी हार्मोन अपनी हाईएस्ट पीक पर नहीं होता, सब अपनी लोवेस्ट पीक पर होते हैं। ये इसके अंदर कुछ इवेंट्स हैं, ठीक है। एंडोमेट्रियम ब्रेक्स डाउन हो जाएगी, मेंस्ट्रुएशन शुरू हो जाएंगे, ठीक है। जो आपका एंडोमेट्रियम है, सिक्रीशंस, ब्लड और अनफर्टिलाइज्ड ओवम, ये सारी चीजें ब्लड की फॉर्म में वेजाइना के थ्रू बाहर आ जाता है। नेक्स्ट हमारे पास फेज आता है that is follicular phase, जिसका दूसरा भी नाम है प्रोलिफरेटिव फेज।
अब प्रोलिफरेटिव फेज इसका पड़ा क्यों ना, क्योंकि प्रोलिफरेशन का मतलब होता है नई चीजों का बनना। तो यहाँ क्या नई चीज बनेगी? देखो एंडोमेट्रियम लाइनिंग एक बार जो शेड हो जाती है उसको दोबारा भी तो बनाना है, क्योंकि दोबारा भी तो साइकिल वो चलेगा। तो इसीलिए उस एंडोमेट्रियम लाइनिंग को दोबारा से फॉर्म होना, दोबारा से उसका बनना, this is called proliferative phase, ठीक है, या फिर फॉलिकुलर फेज। चलिए एंडोमेट्रियम रिबिल्ड यानी दोबारा बनेगी, जिसके अंदर एफएसएच और एलएच धीरे धीरे बढ़ना शुरू होंगे। हाईएस्ट पीक पर नहीं जाएँगे लेकिन इंक्रीज होना शुरू हो जाएँगे। इसी के साथ ही साथ जो फॉलिकुलर डेवलपमेंट है और जो एस्ट्रोजन का सिक्रेशन है वो भी धीरे धीरे इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। कौन से दिन से कौन से दिन तक ये होगा? ये बेसिकली फिफ्थ डे से लेकर आपका थर्टींथ डे तक होता है, है ना, जिसकी बॉडी में ट्वेंटी एट डेज की साइकिल चलती है, मैं उसकी बात कर रही हूँ। तीसरा फेज जो इसके अंदर आता है वो है ओव्यूलेटरी फेज, सबसे छोटा फेज, एक ही दिन होगा फोर्टीन्थ डे पर, अगर अट्ठाईस दिन की साइकिल है, यानी बिल्कुल बीच में होता है ये बेसिकली। तीस दिन की साइकिल है तो फिफ्टीन डे पर हो जाएगा, थर्टी वन डेज की साइकिल है तो उसी हिसाब से ये चीज कन्वर्ट होती रहती है। इसके अंदर क्या होगा? इसके अंदर सिक्रेशन ऑफ ओवम होता है और ये इकलौता एक ऐसा फेज है जहाँ पर luteinizing hormone, follicle stimulating hormone और एस्ट्रोजन तीनों अपने हाईएस्ट पीक पर होंगे। तीन हार्मोन्स का नाम लिया है मैंने, क्या? Follicle stimulating hormone, luteinizing hormone and estrogen highest peak पर होंगे, प्रोजेस्टेरोन नहीं होगा, तो ये भी याद रखना। एंड लास्ट फेज जो इसके अंदर आता है वो है ल्यूटियल फेज, जिसका एक और नाम है सिक्रेटरी फेज। देखो ल्यूटियल फेज यानी कॉर्पस ल्यूटियम का बनना इज ल्यूटियल फेज। लास्ट के जितने दिन बचे सब इसको दे दो, जिसके अंदर प्रोजेस्टेरॉन सिक्रीट होगा और प्रोजेस्टेरॉन जैसे बनेगा वैसे ही आपका आ, मतलब कॉर्पस ल्यूटियम जैसे ही बनेगा, सिंपल सी बात है, प्रोजेस्टेरॉन वैसे ही बन जाएगा क्योंकि वहीं से तो वो बनता है, ठीक है। अब जब तक आपकी बॉडी के अंदर प्रोजेस्टेरॉन का लेवल हाई रहेगा तब तक मेंस्ट्रुएशन साइकिल नहीं होगी, क्योंकि जो प्रोजेस्टेरॉन है उसको हम प्रेगनेंसी हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि एक उम्मीद है भैया कि जब तक प्रोजेस्टेरॉन बॉडी के अंदर हाई है तो उस फीमेल को ऐसे चांसेस हो सकते हैं कि वो प्रेग्नेंट हो जाए, अदरवाइज आपकी नई मेंस्ट्रुअल जो साइकिल होती है उसका शुरुआत हो जाता है। ये साइकिल चलती रहेगी फिफ्टी ईयर्स ऑफ एज तक, है ना, पचास साल तक। आगे चलते हैं, ये आपका पूरा डायग्राम, इसको जूम करके एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो, ये आपके पूरे इवेंट्स है जो कि चल रहे होंगे। पहला मेंस्ट्रुएशन, दूसरा follicular, then luteal and then आपकी दूसरी साइकिल की शुरुआत हो जाती है। सेंटर में यहाँ पर ओव्यूलेटरी फेज होता है, ये पूरा फोर्टीन्थ डे पर, ठीक है, थर्टीन और फिफ्टीन के बीच में।
इसके बाद ओवेरियन हार्मोन्स मैंने आपको बता दिया, एस्ट्रोजन का लेवल हाई होता है, कब होगा हाई? ओव्यूलेशन के टाइम पर। प्रोजेस्टेरोन कब हाई होगा? ल्यूटियल फेज के अंदर। इसके बाद कॉर्पस ल्यूटियम, ये सारी चीजें भी मैंने आपको बता दी है। एंड एफएसएच एलएच के बारे में भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि जब ओव्यूलेटरी फेज आना होता है तभी ये सारी चीजें हाईएस्ट पीक पर होंगी, तब अदरवाइज नहीं होती हैं। न शुरुआत में हाई है न लास्ट में हाई है। कहाँ हाई है ध्यान से देख लो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल, enlist all endocrine glands and discuss the hormones of pancreas and thyroid gland. अब आपको नाम तो सबके लिखने हैं, सिर्फ नाम, लेकिन जो हार्मोन्स है वो सिर्फ आपको पैनक्रियाज और दूसरा थायराइड ग्लैंड के बारे में बताना है, ठीक है। पैनक्रियाज और थायराइड के हार्मोन्स के बारे में बताना है, नाम सबके लिखने हैं। शुरुआत करते हैं। देखो कितने आपके पास, मैं ऐसे ही गिनवा देती हूँ। सबसे पहले इधर से ही शुरुआत करते हैं। पहला होता है हाइपोथैलेमस, दूसरा होता है पिट्यूटरी, देन पीनियल, थोड़ा सा नीचे आएंगे थायराइड, पैराथायराइड, उससे नीचे आएंगे थाइमस, थाइमस के बाद पैनक्रियाज, पैनक्रियाज के बाद आपका एड्रीनल ग्लैंड जिसको आप सुप्रारेनल ग्लैंड्स के नाम से भी जानते हैं, एंड देन उसके बाद ओवरीज एंड टेस्टिस। ये हमारे पास टोटल एंडोक्राइन ग्लैंड्स। क्लियर? चलिए शुरुआत करते हैं। अब मैं आपको सबके हार्मोन्स लिखवा देती हूँ, बाकी आप खुद से, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, यहाँ पर आपको सारी चीजें दिख जाएंगी। और याद रखना भैया, ये पूरा PDF नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए ग्लैंड्स के बारे में बात करते हैं। पहला हाइपोथैलेमस, यहाँ से, यहाँ से दो तरीके के हार्मोन सिक्रेट होते हैं, पहला रिलीजिंग, दूसरा इनहिबिटरी। रिलीजिंग हार्मोन के अंदर बहुत सारे हैं, जैसे कि आपका G H R H, growth hormone releasing hormone, gonadotropin releasing hormone, corticotropin releasing hormone, thyroid releasing hormone, इसके बाद prolactin releasing hormone, oxytocin, vasopressin and inhibitory के अंदर सोमेटोस्टेटिन, सोमेटोस्टेटिन, ठीक है। दूसरा पिट्यूटरी ग्लैंड, दो पार्ट, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, सभी लोग जानते हैं, डिटेल में अपने आप कर लेना। एमएसएच यानी कि melanocyte stimulating hormone, then thyroid stimulating hormone, prolactin releasing hormone, adrenocorticotropic hormone, then follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, ADH, oxytocin, ये दोनों बनते यहाँ नहीं है, सिर्फ सिक्रेशन यहाँ से होता है। इसके बाद पीनियल ग्लैंड से सिर्फ एक मेलाटोनिन आपकी जो आपकी सर्कैडियन रिदम होती है उसको कंट्रोल करता है। थायराइड के हार्मोन्स के बारे में आपको वहां पर बताना था, T three and T four. T three होता है ट्राइडोथायरोनिन और टी फोर होता है थायरोक्सिन। अगर पूछा जाए कि पहले क्या बनेगा, टी थ्री या टी फोर, आप कहेंगे टी फोर, क्योंकि टी थ्री जो है वो टी फोर से बनता है, तो पहले आपको टी फोर बनाना पड़ेगा, उसके बाद टी थ्री बनेगा। चलिए आगे, पैराथायरॉइड से भी आपका पीटीएच और दूसरा कैल्सिटोनिन, जैसा नाम है वैसा काम है, कैल्सिटोनिन कैल्शियम को ये कंट्रोल करता है।
Next is thymus. Thymus से थाइमोपोइटिन और थाइमोसिन ये सिक्रेट होते हैं। पैनक्रियाज के हार्मोन्स आपको डिटेल में बताना है कि इंसुलिन क्या होगा, कहाँ से सिक्रेट होगा, क्यों होगा, कब होगा, सब कुछ। इसके बाद ग्लूकेगॉन के बारे में भी सेम ही चीजें बतानी है, क्या, क्यों, कब, कैसे। एंड then somatostatin, इसके बारे में भी सारी चीजें बतानी है। नेक्स्ट इज एड्रीनल ग्लैंड या फिर सुप्रारेनल ग्लैंड। याद रखना कभी भी वो सवाल सुप्रारेनल के नाम से भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसका दूसरा नाम ही है ये, है ना, घर का नाम है। चलिए, glucocorticoids, mineralocorticoids, sex corticoid and catecholamines, यानी कि epinephrine, epinephrine and norepinephrine, emergency hormones, ये सिक्रेट होते हैं यहाँ से, ठीक है। टेस्टिस से होता है टेस्टोस्टेरोन, ओवरी से होता है एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। तो ये हैं आपके सारे glands with their respective hormones. आगे चलते हैं। Describe the process of blood coagulation, name the factors which affect blood clotting cascade. अब आपको पहली चीज जो इसके अंदर करनी है वो है पूरा मैकेनिज्म, जिसके अंदर आप लोग ब्लड क्लोट का पूरा सब कुछ बता देना कैसे बनेगा, और दूसरा फैक्टर्स के बारे में बात करनी है। शुरुआत करें आपके ब्लड क्लोटिंग मैकेनिज्म से, बहुत ही आसान है, बहुत ज्यादा। बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? प्रोथ्रोम्बिन प्रेजेंट होता है, सभी लोग जानते हैं। प्रोथ्रोम्बिन किसमें कन्वर्ट होगा? थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होगा। कैसे होगा? कैसे होगा? थ्रोम्बोकाइनेज की मदद से होगा, ठीक है। इसके बाद थ्रोम्बिन बनाया क्यों, क्यों बनाया, क्या जरूरत पड़ गई? देखो, फाइब्रिनोजेन प्लाज्मा प्रोटीन होता है, फाइब्रिनोजेन, इसको कन्वर्ट आपको करना पड़ेगा फाइब्रिन में, तो इसके कन्वर्जन के लिए थ्रोम्बिन रिस्पॉन्सिबल होता है। फाइब्रिन फाइनली ब्लड क्लोट बना लेगा, ब्लड क्लोट, और यही आपको चाहिए होता है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की तरफ, जिसमें से बारह टोटल होते हैं, लेकिन नंबरिंग में तेरह होंगे क्योंकि सिक्स नहीं होता है, ठीक है। सुना ध्यान से, टोटल बारह होंगे, नंबरिंग में तेरह होंगे क्योंकि सिक्स नहीं होता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले एक ट्रिक लिख लो, आ, बहुत बार मैं बता भी चुकी हूँ तो मैं लिखवाऊँगी नहीं, आप खुद से लिख लीजिएगा, बहुत ही आसान है। Freshers party tonight, come let's sing and call seniors, please have fun, ठीक है। इनके हर एक वर्ड के पहला अल्फाबेट से आपको ये सारे ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स जो है इनको बनाने ला है। पहला क्या है? फ्रेशर्स, यानी एफ का जो, फ्रेशर्स का जो एफ है उससे बनेगा फाइब्रिनोजेन। दूसरा पार्टी, पार्टी का जो पी है उससे क्या बनेगा? आप बनाएँगे प्रोथ्रोम्बिन, है ना, इसी तरीके से। फिर tissue thromboplastin, then calcium, then labile, labile के बाद बारी आती है किसकी? आपके स्टेबल फैक्टर की। स्टेबल के बाद anti haemophilic, then Christmas, Stuart Power, and then आता है प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट यानी पीटीए।
उसके बाद Hageman and last is fibrin stabilizing factor. तो ये होते हैं हमारे पास टोटल 12 ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स। सबके काम, सबका नाम, दोनों चीज इंपॉर्टेंट है। मैंने ये सारी चीजें आपको यहाँ लिखवा दी हैं। अब ये चीजें आप पर डिपेंड करती है कि आप इसको कितना याद करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। What are the different types of pulmonary volumes and capacities with their normal ranges? अब आपको सारी तो पल्मोनरी कैपेसिटीज बतानी है, सारी पल्मोनरी वॉल्यूम्स बतानी है उनकी नॉर्मल रेंजेस के साथ। शुरुआत करते हैं टीवी के साथ, है ना, टेलीविजन नहीं, टाइडल वॉल्यूम क्या होता है? Normal expiration, respiration, expiration, inspiration, क्या हो गया? टाइडल वॉल्यूम। कितना इसका नॉर्मल रेंज होता है? 500 ml। Next is inspiratory reserve volume. एक बार पेट नहीं भरा, दोबारा से आपने additional volume of air inhale किया, दैट इज IRV। कितना अमाउंट होता है? देखो इनहेलेशन ज्यादा होता है 2500 से लेकर थ्री हंड्रेड, थ्री थाउजेंड तक मिलीलीटर में। अब इसी का बिल्कुल ऑपोजिट कर दीजिए, ERV expiratory reserve volume, एक बार सांस छोड़ दिया, पेट नहीं भरा, और एडिशनल अमाउंट ऑफ एयर जो आप एक्सहेल करते हैं वो होता है, अ, एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है। अब इसका अमाउंट देखो तुम, तुम्हारा जो अमाउंट होता है सांस लेने का वो है 2500 से लेकर 3000। तुमने बाहर कितना निकाला? अराउंड 1000 से लेकर 1100 तक। तो बाकी का कहाँ गया? बाकी का होता है रेजिडुअल वॉल्यूम जो कि रह जाता है, ठीक है। एक बार आपने बहुत ही जान लगा के एक्सपिरेटरी, अ, रिजर्व वॉल्यूम जो है वो कर दिया, ईआरवी कर दिया, फिर भी कुछ अमाउंट ऑफ एयर रह गया आपके लंग्स के अंदर, उसको बोला जाता है रेजिडुअल वॉल्यूम। यानी इसमें से इतना गया तो अराउंड इतना बचा कि नहीं, 1100 से लेकर 1200, ठीक है। अब चलते हैं हमारी कैपेसिटीज की तरफ। पहला आता है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। देखो नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद आप जितना अमाउंट ऑफ एयर इनहेल कर रहे हैं नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद, ठीक है, वो होती है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। याद रखिएगा ये सारी कैपेसिटीज जो होती है ये वॉल्यूम्स को ऐड करके ही आती है। जैसे इंस्पिरेटरी कैपेसिटी है, अब टाइडल वॉल्यूम के साथ अगर आप आईआरवी को ऐड कर देंगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। Next is functional residual capacity. ये क्या होगा? जो एयर रह जाती है आपके लंग्स के अंदर जब आप नॉर्मली एक्सपिरेशन करते हैं, नॉर्मली एक्सपिरेशन के बाद जो अमाउंट ऑफ एयर रह गई है आपके लंग्स के अंदर वो होती है फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। अब दो ही चीजों की आवाज इसके अंदर आपको आ रही है, पहला रेजिडुअल कैपेसिटी, दूसरा एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, दोनों को ऐड कर दो, आपके पास एफ आर सी आ जाएगा। नेक्स्ट इज वाइटल कैपेसिटी। अब ये क्या होता है? देखो वाइटल कैपेसिटी क्या है, अब आपने बहुत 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 जान लगा के जितना अमाउंट ऑफ एयर आप इनहेल कर सकते हैं या बहुत जान लगा के जितना अमाउंट ऑफ एयर आप एक्सहेल कर सकते हैं, वो होता है वाइटल कैपेसिटी। इसके अंदर भी अब मुझे इन्हीं दो तीन चीजों की आवाज आ रही है। पहला तो आपका ईआरवी यानी एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, दूसरा टाइडल वॉल्यूम क्योंकि नॉर्मली ये सारी चीजें नहीं हो रही है, एंड थर्ड is IRV यानी इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। तीनों को ऐड करेंगे आपके पास वैल्यू आएगी 4800 मिलीलीटर जो कि आपका वाइटल कैपेसिटी होता है। And last is total lung capacity. ये क्या होगा? जितना अमाउंट ऑफ एयर आपके लंग्स में रह सकता है, ठीक है, जब आप मैक्सिमम इंस्पिरेशन करते हैं, यानी पूरी ताकत लगाने के बाद जितना अमाउंट ऑफ एयर आपके लंग्स के अंदर आया, that is your total lung की कैपेसिटी। कैसे कैलकुलेट करेंगे? सारी वॉल्यूम्स को ऐड कर दीजिए, आपके पास टीएलसी आ जाएगा, टोटल लंग कैपेसिटी आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल जो आता है हमारे पास वो है define skeletal system and write about axial and appendicular system and classify different types of joint present in human body. पूरा चैप्टर है, पूरा चैप्टर स्केलेटल सिस्टम को डिफाइन करना है, आप आराम से कर लेंगे। मैं आपको एक्सियल एंड अपेंडिकुलर सिस्टम के बीच का क्लासिफिकेशन करवा देती हूँ फटाफट से। देखिए एक्सियल जो आपका सिस्टम होता है उसके अंदर टोटल 80 बोन्स आती हैं, 80 बोन्स है ना, जिसमें से सबसे पहला जो पार्ट आता है वो है क्रेनियम का। क्रेनियम के अंदर फ्रंटल, उसके बाद पेराइटल, पेराइटल के जस्ट नीचे होती है टेम्पोरल, टेम्पोरल के पीछे होगा ऑक्सीपिटल, ऑक्सीपिटल के बाद स्फिनोइड बोन होती है आगे वाली तरफ, देन ये एथमॉइड बोन है, एंड इसके बाद क्रेनियल फोसा होता है। ये सारी की सारी बोन्स क्रेनियम की होती है, यानी ये पूरा क्रेनियम। उसके बाद फेशियल बोन्स की अगर मैं बात करूं तो फेशियल बोन्स में maxilla, mandible, zygomatic, palatine, nasal, lacrimal, inferior nasal concha and last is vomer जो कि इकलौती होती है अकेले। क्लियर? उसके बाद नेक के अंदर हायोइड बोन होगी, यू शेप बोन है, सिंपल सी बात है, आपकी सबसे अलग बोन है ये हायोइड बोन, क्योंकि किसी के साथ ये जुड़कर नहीं रहती है, सबसे अलग रहती है। ईयर के अंदर तीन होती है, मैलियस, इनकस एंड स्टेपीज। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है वर्टिब्रल कॉलम जिसके पांच पार्ट हैं। पहला cervical, then thoracic, then lumbar, then sacral and then coccyx. And last आपके पास है थोरेक्स की बोन्स जिसके अंदर पहला स्टर्नम, दूसरा रिब्स आता है। रिब्स के अंदर आपके तीन टाइप्स होते हैं, याद रखिएगा, सेवन थ्री टू ऐसे आप डिवाइड करते हैं। टोटल ट्वेल्व पेयर्स होते हैं, ट्वेल्व पेयर्स। क्लियर? सात क्या सात पेयर्स जो होते हैं वो ट्रू रिब्स कहलाते हैं, थ्री पेयर्स जो होंगे वो फॉल्स रिब्स कहलाएंगे, और इसके बाद फाइनली जो टू पेयर्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपकी फ्लोटिंग रिब्स कहलाती हैं, फ्लोटिंग रिब्स। तो सेवन थ्री टू ऐसे आप लोग डिवाइड करेंगे। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम जिसके अंदर 126 बोन्स आएंगी, आपके दोनों हाथ, दोनों पैर, then pectoral girdle and then pelvic girdle. सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपके पेक्टोरल गर्डल से। क्या आता है इसके अंदर? एक स्कैपुला और एक क्लेविकल, दो दो होंगी, बस खत्म।
अपर लिम्ब के अंदर यानी हाथ की, देखो सबसे पहले शुरुआत यहाँ से होती है ह्यूमरस। ह्यूमरस के बाद ये सामने वाली रेडियस, पीछे वाली अल्ना। ये होता है कार्पल, जहां पर आप वॉच बांधते हैं, है ना, कार्पल बोन। इसके बाद ये metacarpal and these are the phalanges. वैसे ही पेल्विक गर्डल की अगर मैं बात करूं तो पेल्विक गर्डल दो कॉक्सल बोन से मिलकर बनेगा, जिसके अंदर तीन तीन बोन्स होती हैं। पहला इस्चियम, इलियम एंड प्यूबिस। याद रखिएगा ये तीनों मिलकर एक कॉक्सल बोन बनाती है। और कितनी बोन है? दो कॉक्सल बोन है, यानी दो इस्चियम, दो इलियम, दो प्यूबिस, ऐसे होता है। Finally last is lower limb, यानी आपका पैर। पैर के अंदर भी हाथ की तरह ही होता है, जैसे कि ह्यूमरस था वहां पर फीमर है, फीमर के नीचे पेटेला जो कि नी कैप बनाएगा, पेटेला के नीचे आता है टिबिया, टिबिया के पीछे वाली तरफ फिबुला, एंड then आपका टार्सल, मेटाटार्सल एंड फेलेंजेस। ये होती है आपकी हाइंड लिम्ब की जो बोन्स है। क्लियर? नेक्स्ट हमारे पास है जॉइंट। अब जॉइंट का क्लासिफिकेशन तीन तरीके से होता है। पहला एक वो जॉइंट जो कि बिल्कुल मूव नहीं करते हैं, जिनको आप फाइब्रस जॉइंट के नाम से जानते हैं, तो लिख लीजिएगा totally immovable bond, immovable joint. Second synovial, freely movable है, कहीं भी आ जा सकते हैं, फ्रीली मूवेबल। एंड लास्ट हमारे पास जो टाइप होता है वो है कार्टिलेजिनस, जो कि स्लाइटली मूवेबल होते हैं, स्लाइटली मूवेबल। इसके बाद ना तो आपको इसका टाइप पढ़ना होता है ना ही इसका टाइप पढ़ना होता है, लेकिन साइनोवियल के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि ball and socket, highly highly movable. इसके बाद हिंज जॉइंट, देन पाइवट, उसके बाद ग्लाइडिंग, ग्लाइडिंग के साथ ही साथ saddle and last is ellipsoid joint. ठीक है, ये छह टाइप्स होते हैं साइनोवियल जॉइंट के। इनके लोकेशन के साथ आपको ये याद रखना है। ठीक है, तो क्लियर है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है describe the physiology of urine formation and the process of micturition. यानी यूरिन का फॉर्मेशन कैसे होता है और उसके बाद मिक्चुरेशन क्या क्या प्रोसेस है, ये सारी चीजें आपको बतानी है। शुरुआत करते हैं यूरिन फॉर्मेशन से। तो यूरिन फॉर्मेशन तीन स्टेप के अंदर होगा। पहला प्योरिफिकेशन, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन बेसिकली, दूसरा हमारे अंदर आता है आपका रीअब्जॉर्प्शन एंड देन लास्ट है सिक्रेशन। अगर मैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की बात करूं, जिसके अंदर ब्लड का अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है, वो तीन प्रकार से हो सकता है, तीन लेयर से होता है। पहला, जो पहली लेयर होती है वह है कैपिलरी एंडोथीलियम। देखो आप लोग जानते हैं कि जो आपका अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है वो रेनल कॉर्पसल के अंदर होगा, है ना। रेनल कॉर्पसल के अंदर क्या क्या आता है? पहला ग्लोमेरुलस, दूसरा बोमेन्स कैप्सूल। तो जो आपका ग्लोमेरुलस है उसका एंडोथीलियम, दोनों के बीच का basement membrane, and finally third चीज जो होती है दैट इज पोडोसाइट। कहाँ होती है ये पोडोसाइट? होंगी बोमेन्स कैप्सूल के अंदर, बोमेन्स कैप्सूल के अंदर। अब जब एक बार अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद बारी किसकी आएगी, रीअब्जॉर्प्शन की। रीअब्जॉर्प्शन के अंदर भी तीन स्टेप होते हैं, मतलब तीन जगह से होकर वो गुजरेगा। पहला प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, दूसरा लूप ऑफ हेनले एंड तीसरा डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। और तीसरा होता है सिक्रीशन। सिक्रीशन भी पीसीटी और डीसीटी से होगा, ठीक है। और बनने के बाद ये सारी चीजें कहाँ चली जाएँगी, कलेक्टिंग डक्ट, उसके बाद बाहर, बाहर से यूरेटर, यूरेटर से urinary bladder and then urethra से बॉडी से बाहर। चलिए खैर यही तो आपका मिक्चुरेशन था। शुरुआत करते हैं मिक्चुरेशन की। मिक्चुरेशन का क्या मतलब होता है, यूरिनेशन, यानी removal of urine from the body. ये देखो इस तरीके का आपका नेफ्रॉन का पूरा पार्ट है जहाँ पर ये पूरा यूरिन का फॉर्मेशन होता है। यहाँ बना, यहाँ से धीरे धीरे आपका loop of Henle, then collecting duct, collecting duct से यूरेटर, यूरेटर से बाहर। चलिए आगे चलते हैं, शुरुआत करते हैं मिक्चुरेशन की। देखो क्या होगा, जैसे ही अराउंड 200 टू 400 या फिर इतने, इससे भी कम, इतना यूरिन अगर आपके ब्लैडर में है तो ये मोर देन इनफ है आपके ब्रेन को एक सिग्नल भेजने के लिए कि अब समय हो चुका है, ठीक है। सबसे पहले यूरिनरी ब्लैडर की फिलिंग होती है, सिंपल सी बात है, क्लियर। उसके बाद स्ट्रेच रिसेप्टर्स जो वहाँ पर प्रेजेंट होंगे वो स्टिमुलेट होंगे, यानी वो एक्टिवेट होंगे, उठ जाएँगे, है ना। उसके बाद एफरेंट इंपल्स जो होता है, एफरेंट इंपल्स ये, अ, जो भी आपका बेसिकली जो भी, अ, इंपल्स होती है, जो भी इंफॉर्मेशन होती है, उसको पेल्विक नर्व के थ्रू स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचाएगा, ब्रेन तक ले जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, यहीं से सारा काम हो जाता है, स्पाइनल कॉर्ड तक लेकर जाओ बहुत है। अब इंफॉर्मेशन स्पाइनल कॉर्ड के पास जैसे ही पहुँचती है तो वापस भी आती है इफरेंट इंपल्सेस के थ्रू, वापस आएगी। फिर डेट्रसर मसल जो होती हैं आपके यूरिनरी ब्लैडर के अंदर, वो कॉन्ट्रैक्शन होगा उनका, और जो इंटरनल स्फिंक्टर है यानी अंदर वाला दरवाजा है वो रिलैक्स हो जाएगा। जैसे ही ये कंडीशन होगी तो जो आपका यूरिन है वो किसके अंदर फ्लो कर जाएगा, यूरेथ्रा के अंदर फ्लो कर जाएगा, और वहाँ पर यूरेथ्रा के जो रिसेप्टर्स होते हैं वो एक्टिवेट हो जाएँगे। जैसे ही वो एक्टिवेट होंगे दोबारा से ये चीजें होंगी, एफरेंट इंपल्स दोबारा से पेल्विक नर्व के पास जाएगा, कहाँ जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड तक, स्पाइनल कॉर्ड से वापस इफरेंट नर्व के थ्रू जाएगा। जब वो वापस आता है तो जो आपका एक्सटर्नल स्फिंक्टर है उसका रिलैक्सेशन हो जाएगा। जैसे ही वो रिलैक्स होगा यूरिनेशन का पूरा प्रोसेस हो जाता है, मिक्चुरेशन हो जाएगा, यूरिन बॉडी से बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो दो बार आपने एफरेंट और इफरेंट का काम किया, पहला यूरिनरी ब्लैडर के थ्रू, दूसरा यूरेथ्रा के थ्रू, ठीक है। अंदर वाला स्फिंक्टर इंटरनल, बाहर वाला एक्सटर्नल। क्लियर है? बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। अगला सवाल, write the major differences between spermatogenesis and oogenesis. अब आपको स्पर्मेटोजेनेसिस एंड ऊजेनेसिस के बीच का मेजर डिफरेंस लिखना है।
ठीक है, spermatogenesis formation of sperm, oogenesis formation of ovum. चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले स्पर्मेटोजेनेसिस एंड oogenesis के स्टेजेस कहाँ कहाँ होते हैं, याद रखिएगा स्पर्मेटोजेनेसिस के सारे स्टेजेस सिर्फ टेस्टिस के अंदर होंगे, लेकिन oogenesis में सारे स्टेप्स ओवम के अंदर नहीं होते हैं, सारे स्टेप्स ओवरीज के अंदर नहीं होते हैं। देखो क्या होगा, बेसिकली oogenesis का जो लास्ट, अ, स्टेज है वो ओविडक्ट यानी फेलोपियन ट्यूब के अंदर होगा, बाकी के सारे के सारे स्टेप्स ओवरी के अंदर होंगे। ठीक है, यानी सेकेंडरी oocyte का रिलीज होना ये होगा ओविडक्ट से, बाकी सारे के सारे स्टेप्स कहाँ होंगे, ओवरी के अंदर होंगे। ये कहाँ होगा, ये टेस्टिस में के अंदर होता है मेल्स में, ये ओवरीज के अंदर होता है। जो ग्रोथ फेज होगा स्पर्मेटोजेनेसिस का वो छोटा होता है, लेकिन इसका लॉन्ग होता है, काफी बड़ा होता है। इसके बाद प्रोडक्शन रेट आप सभी लोग जानते हैं कि मिलियंस में स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, लेकिन ओवम एक ही बनेगा। ड्यूरेशन हर दिन होता है, ये महीने में एक बार होता है। इसके बाद सेल डिवीजन कब होगा, कैसे होगा, सेल डिवीजन यहाँ इक्वल होता है, जिसकी मदद से आपको चार हैप्लोइड स्पर्म मिलते हैं एक बार में, एक स्पर्मेटोगोनिया से। यहाँ ऐसा नहीं है, उगोनिया से अनइक्वल डिवीजन होता है। सबसे पहली चीज आपको तीन पोलर बॉडी एक उगोनिया से, याद रखना, तीन पोलर बॉडी एक मैच्योर, अ, ओवम मिलेगा एक उगोनिया से, ठीक है। एंड then मोर्टेलिटी क्या है, मतलब कि क्या वो मूव करेगा क्या नहीं करेगा। तो जो स्पर्म्स होते हैं वो मोटाइल होते हैं, लेकिन जो ओवम होते हैं वो नॉन मोटाइल है, वो मूव नहीं कर सकते, वो जहाँ है वहीं पड़े रहेंगे, ठीक है, आलसी हैं। चलो आगे चलते हैं। अगला सवाल, draw well, uh, well label diagram of gastrointestinal tract. अब आपको सिर्फ और सिर्फ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का एक वेल लेबल डायग्राम बनाना है। चलो तो मैं आपको फटाफट से एक बार दिखा देती हूँ कि कैसे आप ड्रॉ कर सकते हैं। ये आदमी बनाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इसी के ऊपर चलेंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत समय चला जाएगा, तो उतना वेस्ट मत करना, कोई जरूरत नहीं है इसको। सबसे पहले आप बनाएँगे mouth, oral cavity. Oral cavity के अंदर आप टंग दिखा देंगे, उसके बाद आप टंग के साथ साथ टीथ, सेलिवरी ग्लैंड, ये सारी चीजें दिखा दीजिएगा। पीछे आएँगे, फेरिंग्स को शो जरूर करिएगा, फेरिंग्स को लेबल जरूर करिएगा। उसके बाद इसोफेगस, इसोफेगस से स्टमक, स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन एंड then anus. इसी के साथ ही साथ आप और क्या-क्या चीजें दिखाएँगे, आप दिखाएँगे लिवर, लिवर के अंदर ही एम्बेडेड हुआ हुआ एक गॉल ब्लैडर, फिर उसके बाद पीछे वाली तरफ पैनक्रियास एंड बस, बस ये पूरा बन जाएगा, ठीक है। लेकिन नेमिंग, लेबलिंग एकदम करेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि अगर गलत हुआ तो डबल जीरो आपको मिलेंगे, ठीक है। चलो, What are the major difference between CNS and ANS? ANS नहीं है, ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है, तो इसको सही कर लीजिएगा। This is peripheral.
पेरिफेरल, <clears throat> है ना। दो ही तो टाइप्स होते हैं हमारे नर्वस सिस्टम के, पहला सीएनएस, दूसरा पीएनएस। चलो शुरुआत करते हैं। सीएनएस के अंदर ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड आता है, पीएनएस के अंदर सेंसरी रिसेप्टर्स, गैंग्लिया, नर्व्स, ये सारी चीजें आती हैं। इसके बाद सीएनएस का क्या काम होता है? देखो ब्रेन का क्या काम होता है, आपकी बॉडी को चलाना, ठीक है, यानी कि चीजों को प्रोसेस करना, है ना, ऑर्गेनाइज करना, प्रोसेस करना, ये सारे काम होते हैं। और ये इंफॉर्मेशन किसकी मदद से आती है? यहाँ पर सेंस ऑर्गन्स की मदद से आती है, आपके eye, ear, nose, tongue, skin, इनकी हेल्प से आती है। इसके बाद अगर मैं पीएनएस की बात करूँ तो इसका काम है सेंसरी इंपल्सेस को सीएनएस तक भेजने का और मोटर इंपल्सेस को इफेक्टर ऑर्गन्स तक भेजने का, ताकि वो रिएक्ट कर सके, है ना। सेंसरी इंफॉर्मेशन तो ब्रेन तक पहुंचाएगा और मोटर इंफॉर्मेशन जो होगी वो आपके रिसेप्टर्स तक पहुंचाएगा, ऑर्गन्स तक पहुंचाएगा, ताकि वो रिएक्ट कर सके according to the stimuli. Then damage to the central nervous system would affect the entire body. मान लो कि अगर मेरा हाइपोथैलेमस डैमेज हो जाए तो पूरी बॉडी पर असर पड़ेगा, लेकिन वहीं पर अगर मेरी एक सिंगल नर्व में पीएनएस के अंदर एक डैमेज हो जाएगा तो जहाँ पर, जहाँ की नर्व को डैमेज हुआ है वही एक पर्टिकुलर एरिया डैमेज रहेगा, बाकी पूरी बॉडी काम करती रहेगी। क्लियर? चलिए इसके बाद सेंट्रल नर्वस सिस्टम आपके एक्सिस में, पूरे एक्सिस के अंदर चलेगा, लेकिन जो आपका ये होता है ना पीएनएस, ये सीएनएस से ही अराइज हुआ है, ठीक है, याद रखना, and runs laterally throughout the body. ये मेजर डिफरेंसेस है। क्लियर? आप अगर डायग्राम बनाना चाहे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, आप बना दीजिएगा, है ना, जहाँ जरूरत लगे कि यहाँ हम बना सकते हैं, जहाँ तुम्हें आता हो बना डालो, कोई नंबर नहीं काटेगा, मिल जरूर जाएँगे, ठीक है। तो जहाँ जरूरत लगे आपको कि इधर हम लोग डायग्राम बना सकते हैं, बना डालिए बिना सोचे। चलिए, आ, लेकिन लेबलिंग सही होनी चाहिए, विदाउट लेबलिंग कुछ भी नहीं हासिल होगा, ठीक है। ड्राइंग का पेपर नहीं होगा तुम्हारा कि तुम्हारी आर्ट को देखकर तुम्हें नंबर्स दिए जाएँगे, तुम्हारी लेबलिंग को देखते हुए तुम्हें नंबर्स दिए जाएँगे, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, next question, name all the sense organs and draw a well labelled diagram of eye. सबसे पहले सारे सेंस ऑर्गन्स के नाम लिख दो, आई का एक डायग्राम बना दो, ये इनका कहना है, लिख देते हैं। कितने होते हैं हमारे पास सेंस ऑर्गन? पाँच होते हैं, eye, ear, nose, tongue and skin. Eye का एक वेल लेबल्ड डायग्राम बनाना है तो ये इसको ध्यान से बनाना, क्योंकि काफी स्टूडेंट को ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट लगता है। क्या है? कुछ नहीं है, ठीक है, कुछ भी नहीं। एक सर्कल बनाओ, पीछे की तरफ ऐसे पूंछ निकाल दो और आगे थोड़ा सा इसको बाहर की तरफ निकाल देना ऐसे, ठीक है। सबसे सामने क्या होता है? कॉर्निया होता है। कॉर्निया से पीछे ये व्हाइट वाला पोर्शन जो पूरा दिखाई दे रहा है, जो आँखों में व्हाइट वाला पोर्शन होता है, दैट इज स्क्लेरा। स्क्लेरा के बाहर कॉर्निया, फिर स्क्लेरा के आप लोग अंदर चलेंगे तो उसके बाद बारी आती है इसकी, प्यूपिल की, ठीक है। प्यूपिल से ही पहले प्रेजेंट होता है आइरिस, ये ब्लैक वाला पोर्शन जो कि आपके कलर डिसाइड करता है आँखों का, ठीक है।
इसके बाद प्यूपिल हो गया, प्यूपिल से पीछे होता है लेंस, जिससे ये इधर और इधर आपके सिलेरी मसल्स लगे हुए होंगे, है ना, जिनको आप नोज्यूल्स के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद ये सारी चीजें हो गई, स्क्लेरा मैंने समझा दिया, ये सब कुछ बता दिया। ये सामने वाला एंटीरियर चैम्बर जहां पर आपका विट्रस, सॉरी एक्वस ह्यूमर भरा हुआ होता है, ठीक है, एक्वस ह्यूमर भरा हुआ होगा जो कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। फिर ये सारी चीजें बता दी, पोस्टीरियर चैम्बर है, एंटीरियर चैम्बर है, सिलरी बॉडी है, सिलरी बॉडी है, ठीक है। इसके बाद पीछे आएंगे, ये पूरा विट्रस बॉडी होता है जहां पर विट्रस ह्यूमर फिल्ड होगा। ये सूखने नहीं देता है तुम्हारी आंखों को, है ना, याद रखना। विट्रस ह्यूमर है, विट्रस ह्यूमर के पीछे वाली तरफ यहाँ पर मेन एरियाज होते हैं, जैसे optic nerve, retina, blind spot, yellow spot, fovea, है ना, मैक्यूला, ये सब कुछ पीछे वाली तरफ होते हैं। रेटिना वो जगह है जहां पर आपकी इमेजेस बनती हैं। ऑप्टिक नर्व इस इंफॉर्मेशन को आपके ब्रेन तक पहुंचाती है। जहां ऑप्टिक नर्व और रेटिना मिलते हैं वहां पर होता है ब्लाइंड स्पॉट, कोई कलर नहीं, कोई इमेज नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी पूरी आई का एक डायग्राम है जो कि आप बना कर आ जाएंगे तो मजा आ जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। Write about the different types of heart valve, heart sound with a well labelled diagram of heart. अब आपको हार्ट की वॉल्व्स के बारे में लिखना है, साउंड के बारे में लिखना है और एक डायग्राम बनाना है। चलिए, वॉल्व तो आप सभी लोग जानते ही हैं, दो तरीके की होती है, पहली ऑट्रियोवेंट्रिकुलर, दूसरी सेमिलुनार। ऑट्रियोवेंट्रिकुलर भी दो तरीके की होती हैं, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। चलिए, बाइकस्पिड किधर होगी? लेफ्ट वाली तरफ, ट्राइकस्पिड राइट वाली तरफ, राइट वाली तरफ। इसके बाद सेमिलुनार वॉल्व जो होती है, पहली एरोटिक, दूसरी होती है पल्मोनरी, ठीक है। चलिए, और डायग्राम भी देख लीजिए कि कहां पर सारी चीजें प्रेजेंट है। ये देखो, लेफ्ट वाली तरफ माइट्रल, राइट वाली तरफ ट्राइकस्पिड, इन दोनों के बीच में, यानी आपका ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है और अरोटा है, इनके बीच में क्या है? अरोटिक वॉल्व। और राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में क्या है? पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। तो ये है आपकी valves. Next is sound. Sound भी दो ही होती हैं, S one and S two. S one is lub, S two is dub. S one sound कब प्रोड्यूस होगी? जब आप एवी वॉल्व को बंद करते हैं, यानी ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व जो होती है वो बंद होती है, तब आपकी लब साउंड होती है टप करके, ठीक है। दूसरी जो साउंड है जो कि स्टेथोस्कोप से आप लोग सुनते हैं, दूसरी जो साउंड है that is dub sound, जो कि जब आप सेमिलुनार वॉल्व्स बंद करते हैं तभी साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो ये कुछ हार्ट साउंड है। एंड थर्ड पॉइंट जिसके अंदर पूछा गया था वो है एक well labelled diagram of heart. बना देते हैं भाई, ये लो, क्या दिक्कत है इसमें।
क्या दिक्कत है? कितनी बार मैंने ये हार्ट आपको बनवाया है? पहले दो कमरे ऊपर, दो कमरे नीचे, एक दरवाजा उधर, एक दरवाजा उधर, ठीक है। बाहर की एक वॉल पेरिकार्डियम, उसके अंदर की तीन लेयर कौन कौन सी? Perimetrium, myometrium and endometrium. Clear? Endocardium sorry, ठीक है, एंडोमेट्रियम तो गलत जगह हो गया, कार्डियम। इसके बाद अरोटा, पल्मोनरी आर्टरी, देन ऊपर सुपीरियर वेना कावा, नीचे इंफीरियर वेना कावा, लेफ्ट वाली तरफ वॉल बना दो, राइट वाली तरफ भी वॉल बना दो, क्या दिक्कत है? सेप्टम से डिवाइड कर दो, है ना। कंडक्शन सिस्टम बनाना नहीं होता है नॉर्मल डायग्राम के अंदर, यही तो है, ठीक है, बस यही है, सिंपल, देख लो चाहे। और क्या लिखा हुआ है उसमें एक्स्ट्रा? कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है भैया, सारी चीजें वही हैं, सब कुछ वही है जो मैंने अभी अभी बताया है। क्लियर? चलिए इसको डायग्राम को बनाकर प्रैक्टिस करिए, तभी चीजें क्लियर होंगी। आगे चलते हैं। Write different types of neuron and draw available diagram of neuron. सबसे पहले न्यूरॉन्स के टाइप्स लिखने हैं। तीन तरीके के होते हैं, motor, sensory and interneuron. And third आपको एक न्यूरॉन का डायग्राम बनाना है। शुरुआत करते हैं हम लोग मोटर न्यूरॉन के साथ। देखो मोटर न्यूरॉन का क्या काम होता है, ये आपको ब्रेन से लेकर रिसेप्टर तक इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करते हैं। यानी कि आपको मान लो किसी ने चांटा मारा तो ये इंफॉर्मेशन आपके ब्रेन तक सेंसरी न्यूरॉन ने पहुंचाई, वापस आप उसको चांटा मारेंगे या पीछे हो जाएँगे, ये जो इंफॉर्मेशन है ये आपके मोटर न्यूरॉन ने आपको पहुंचाई। ठीक है, ये क्लियर हो गया। मोटर न्यूरॉन वो होते हैं जो कि इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस को ट्रांसमिट करेंगे सीएनएस से मसल्स तक। ठीक है, मोटर न्यूरॉन कितनी, जितनी भी आपकी बॉडी की मूवमेंट होती है, जितनी भी ये जो मेरे हाथ पैर ये सब कुछ हिल रहे हैं ना, किसकी वजह से? आपके मोटर न्यूरॉन की वजह से। और अगर मैं यही चीज ऑपोजिट कर दूं, क्या मतलब? सेंसरी न्यूरॉन का काम है कि जो भी इंफॉर्मेशन मेरे रिसेप्टर तक आई है वो इंफॉर्मेशन मेरे ब्रेन तक पहुंचाने का, ये होता है सेंसरी इंफॉर्मेशन, सेंसरी न्यूरॉन का काम। Sensory neuron are neuron that allow to feel sensation. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप अपना पैर कहीं पर टकरा देंगे तो ये इंफॉर्मेशन आपके ब्रेन तक कौन पहुंचाएगा? सेंसरी न्यूरॉन। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे, इंटरन्यूरॉन। इंटरन्यूरॉन्स वो होते हैं जो कि मोटर न्यूरॉन और आपके सेंसरी न्यूरॉन्स को कनेक्ट करते हैं। Interneuron can also send information to and from other interneurons. ठीक है, न्यूरॉन का डायग्राम काफी इंपॉर्टेंट, काफी जरूरी, बना लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन चीजें मेन है, cell body, axon, axon terminal. Cell body के अंदर dendrite, nucleus and Nissl's granules. Axon के ऊपर माइलिन शीथ, जिनके बीच में श्वान सेल, और इनके बीच में जो डिसकंटिन्यूटी है that is nodes of Ranvier. And last is axon terminal, जहां पर आपके साइनेप्टिक नोब्स होते हैं, जहां न्यूरोट्रांसमीटर्स फिल्ड होंगे। लास्ट सवाल इस पूरे सेशन का वो ये है, who discovered blood groups and list different types of blood group. अब ब्लड ग्रुप के बारे में आपको लिखना है कि किसने डिस्कवर किया, कितने होते हैं, क्या होते हैं, ये सारी चीजें। चलिए, तो किसने डिस्कवर किया था?
Who discovered blood group? तो ब्लड ग्रुप जो डिस्कवर किया था वो थे कार्ल लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर, ठीक है। और ये कितने प्रकार का होता है, क्यों होता है, क्या होता है, ये सारी चीजें आपको लिखनी आनी चाहिए। जैसे कि हमारे पास सिर्फ चार ही तरीके के ब्लड ग्रुप होते हैं, A B, A B and O. ये डिवाइड हमने किया on the basis of antigen, ठीक है, जो कि आपके आरबीसी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। चलिए, एंटीजन सेम होंगे, मान लीजिए किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो एंटीजन भी ए, बी है तो बी, ए बी है तो ए बी, अगर ओ है तो कोई एंटीजन नहीं होता है, ठीक है। वैसे ही एंटीबॉडी एकदम ऑपोजिट होगी। मेरा ब्लड ग्रुप अगर ए है तो मेरे अंदर एंटीबॉडी बी प्रेजेंट होगा, अगर मेरा ब्लड ग्रुप बी है तो ए प्रेजेंट होगा, ए बी है तो कोई एंटीबॉडी नहीं होगी। और अगर, अ, जो आपका ब्लड ग्रुप ओ है उनके अंदर ए एंड बी दोनों एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब किसको डोनेट कर सकते हैं? देखिए, अगर मैं ए ब्लड ग्रुप वालों की बात करूं तो वो अपने ब्लड ग्रुप को तो डोनेट ही करेंगे ए को, और ए बी को भी कर सकते हैं। वैसे ही बी वाले बी को तो करेंगे, ए बी को भी कर सकते हैं। ए बी वाले सिर्फ ए बी को डोनेट कर सकते हैं। और अगर मैं ओ की बात करूं वो सबको डोनेट कर सकता है, इसीलिए हम इसको यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं। किससे रिसीव कर सकते हैं? ए ब्लड ग्रुप वाले ओ और ए से रिसीव कर सकते हैं, बी ब्लड ग्रुप वाले ओ और बी से, ए बी ब्लड ग्रुप वाले सबसे ब्लड रिसीव कर सकते हैं, इसीलिए उनको यूनिवर्सल एक्सेप्टर या फिर, अ, रेसिपिएंट के नाम से जाना जाता है। और ओ ब्लड ग्रुप वाले सिर्फ ओ वाले को, अ, से ही आपके जितने भी ब्लड होते हैं उनको रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या इनके खास बात है, सिर्फ दो के बारे में ही खास बात है, वो ये कि ए बी तो यूनिवर्सल रेसिपिएंट होता है और ओ यूनिवर्सल डोनर होता है। रीजन समझ आया, क्योंकि ओ में किसी भी प्रकार का कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है, तो वो किसी को भी ब्लड दे, कोई नहीं लड़ेगा उसके खिलाफ, ठीक है। और दूसरा कि जो ए बी ब्लड ग्रुप वाला होता है उसमें कोई भी एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होती है, तो उसके अंदर कोई ऐसा सिस्टम ही नहीं है कि कहीं और से ब्लड आया है तो उसको पहचानो, उससे लड़ो, नहीं, कोई झंझट वगैरह नहीं है, किसी से भी ब्लड ले लेगा, कोई टेंशन वाली बात वहाँ नहीं होगी। क्लियर हो गया? तो ये है आपके 15 क्वेश्चन HAP यानी Human Anatomy and Physiology के। एंड I hope कि ये 15 सवाल आप लोग अब ध्यान से करके जाएँगे, क्योंकि आपके जो एग्जाम्स अब आने वाले हैं BTUP, HSBTE और इसी के साथ साथ जो दूसरे यूनिवर्सिटी एग्जाम है, सबके लिए ये क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। अगली क्लास में मिलते हैं, इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.